मेरी तरफ़ से सब लोगों को थैंक यू क्योंकि मैंने कभी भी इमेजिन नहीं किया था कि हमारी फैमिली इतनी बड़ी हो जाएगी। स्टार्टिंग में तो ये चीज़ इम्पॉसिबल ही लगी थी। मैंने जब स्टार्ट किया था तो मुझे लग रहा था कि कर कर तो देखते हैं, देखेंगे कि आगे क्या होगा। स्लोली स्लोली वे मिलते गए कुछ चेंजेस हुए और हम यहाँ तक पहुँच गए। जो भी हमारे साथ इस जर्नी पर है, उनके लिए मैं बहुत ही थैंकफुल हूँ। हमारा लास्ट का कम्युनिटी पोस्ट के भी क्यू एन ए बाकी था तो उसके भी क्वेश्चन हम आंसर करेंगे। तो फ़र्स्ट क्वेश्चन है कि which genre of movie do you like the most so basically जब डायरेक्टर को पता होता है कि वो क्या कर रहा है मतलब फ़र्स्ट फ्रेम से हमें पता चल जाता है कि मूवी किस टाइप की होने वाली है, या ये करना क्या चाहते हैं, तब उस टाइप की मूवीज़ मुझे अच्छी लगती है। फिर वो जनरा कोई भी हो मतलब हॉरर हो या फिर थ्रिलर हो, कोई भी चलता है। पर मोस्टली मुझे रोमांटिक मूवीज़ अच्छी लगती है। It's my guilty pleasure your some favourite movies last Q N A में भी मैंने बात बोली थी कि मुझे रोमांटिक मूवी में मोर देन ब्लू ये कोरियन मूवी बहुत ही अच्छी लगती है। उसके बाद अगर हम हॉलीवुड की बात करें तो एडी द ईगल और भी मूवीज़ है जो मुझे अच्छी लगती है, पर ये दोनों मूवीज़ मुझे बेस्ट लगती है। एक क्वेश्चन था डोंट रिप्लाई का। Very weird user name Shubh Sharma का क्वेश्चन है कि मेरा भी चैनल है और वॉइस क्लियर कैसे आता है? क्या आपका रूम साउंड प्रूफ है? तो वैसे साउंड प्रूफ वगैरह तो नहीं है, मैं जल्दी सुबह जल्दी उठ कर ये रिकॉर्डिंग करता हूँ तो इस वजह से कोई भी ज़्यादा डिस्टर्बेंस नहीं आती। वैसे अब ट्राई कर रहा हूँ साउंड प्रूफ करने का, अब देखेंगे कि किस तरीके से टर्न आउट होता है। रूपसा कर्माकर का क्वेश्चन है कि आप जो पियानो ट्यून यूज़ करते हो उसका नाम क्या है? तो फाइनली इस क्वेश्चन को हम आंसर कर ही देते हैं। ये heavenly romantic by Akash Gandhi. तो आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हो, आपको मिल जाएगा। रिचर्ड बार्कर और बहुत सारे लोगों ने यही क्वेश्चन पूछा है कि रोमियो टेल्स चैनल का क्या हुआ? तो उस पर ज़रा प्रॉब्लम चल रही है, पर जल्द से जल्द हम वहाँ पर वापस आएँगे। वी वोंट लूज़ होप फिर से मेरी फेवरेट सीरीज़ के बारे में पूछा है। तो रिसेंटली मैंने क्रैश लैंडिंग ऑन यू देखी थी, जो फील गुड अगर आपके पास बहुत सारा टाइम है और अच्छा फील करना है तो वो सीरीज़ आप देख सकते हो। मुझे तो बहुत ही अच्छी लगी थी। खुशी आनंद ने पूछा है कि ज़ीरो से टू हंड्रेड तक का सफ़र कैसे था? किसी ने आपको डिमोटिवेट नहीं किया? तो एक्चुअल में वैसे बहुत सारे लोग होते हैं, आसपास के लोग होते हैं जो डिमोटिवेट करते हैं, पर आपको लगे रहना है। अगर डिमोटिवेट हो गए तो फिर बाद में रिग्रेट करना पड़ेगा और जो सही बात नहीं है। रिग्रेट आदमी को बिटर बना देती है। And I don't want that. How and when you start your YouTube business, ये क्वेश्चन है। तो लॉकडाउन लगने के बाद मैंने मेरे चैनल स्टार्ट किया था। और फैंटम माफिया ने पूछा है कि आपकी गर्लफ्रेंड का नाम बताओ। अब है ही नहीं तो क्या नाम बता सकते, राइट? वैसे उन सब चीज़ों के लिए आजकल टाइम भी नहीं है। मनिंदर सिंह ने क्वेश्चन पूछा है, जो हमारे बहुत ही रेगुलर व्यूअर है और हमेशा कमेंट भी करते हैं। तो भाई आपने फेस रिवील करने का कब सोचा है? तो जल्दी करेंगे, देखते हैं। वीडियो एक्सप्लेनेशन के अलावा और क्या काम करते हो? तो वैसे मुझे मार्केटिंग में बहुत इंटरेस्ट है, तो इसी के रिगार्डिंग मैं कोर्सेज वगैरह सेल करता हूँ और आगे भी कुछ ना कुछ तो कोचिंग में करूँगा। तो दैट्स माई पैशन अब देखते हैं कि किस तरीके से चीज़ें टर्न आउट होती है। वीडियो वॉइस रिकॉर्डिंग कहाँ पर करते हो और फैमिली मेम्बर्स वैसे मेरी फैमिली में मेरी मदर और फादर है और वॉइस रिकॉर्डिंग मैं पहले घर पर ही करता था, पर अब मैंने एक स्पेशल रेंट पर एक फ़्लैट ले लिया है, जहाँ पर मैं स्टूडियो टाइप बनाना चाहता हूँ और वहीं पर अब ये वॉइस रिकॉर्डिंग भी वहीं पर चल रही है। Your favourite place and food favourite place जहाँ पर भी सी होता है वो मेरा फेवरेट प्लेस बन जाता है और फ़ूड में मुझे चाइनीज़ बहुत ही अच्छा लगता है एंड बिरयानी। इन्होंने पूछा है कि आपकी आवाज़ इतनी स्वीट क्यों है? तो अब भगवान की देन अब क्या कर सकते हैं? आप सबके कमेंट्स रीड करते हैं तो नोटिफिकेशन आ जाता है। वैसे नोटिफिकेशन तो आ जाता है, पर अगर नोटिफिकेशन ओवरलैप होंगे तो एक दो लोगों के मिस हो सकते हैं, पर जनरली मैं सबके कमेंट रीड करने का ट्राई करता हूँ। संदीप कुमार चौबे जी ने पूछा है कि आप जैसे वीडियो एडिटिंग करना कैसे सीखे? तो डायरेक्टली मैंने एक दो यूट्यूब पर ट्यूटोरियल देखे थे और डायरेक्टली करना स्टार्ट कर दिया। अगर आप प्रोसेस में सीखते हो तो बहुत ही अच्छे से सीख जाते हो और फिर आपको कुछ भी याद रखने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती क्योंकि आपने खुद नहीं सीखा है। स्टार्टिंग कैसे करें और आपके कितने चैनल्स हैं? वैसे हमारे दो चैनल्स हैं, टेल और रोमियो's टेल्स। और स्टार्टिंग बहुत ही ओवर कंसेप्ट ऐसा मुझे लगता है कि क्योंकि अगर आपको कोई भी स्टार्ट करना है तो डायरेक्टली स्टार्ट कर दीजिए। प्रोसेस में आप सब कुछ सीख सकते हो। कुछ काम करने के बाद थोड़ा सा मोटिवेशन आता है और उसके बाद हम करते जाते हैं। रॉयल गेमर्स ने मेरा नाम और एज पूछा है तो मेरा नाम है ऋतिक पाटिल और मेरी एज है ट्वेंटी वन। मिस्टर प्लेयर ने पूछा है कि भाई आप कहाँ से हो? तो मैं नासिक महाराष्ट्र से हूँ, जो बहुत ही एक ब्यूटीफुल प्लेस है। सबको एक बार विजिट करना चाहिए। आर्या ने पूछा है कि आपका इंस्पिरेशन पर्सनल कौन है? तो जनरली मैं गैरी वी को फॉलो करता हूँ और उसके बाद अब सैम अवेंस की वीडियोज़ में देख रहा था। तो आई थिंक ये दोनों अपने काम को लेकर बहुत ही पैशनेट है तो इन्हें ही मैं फॉलो करता हूँ। वैसे इंटरनेट पर बहुत सारे लोग हैं और जो भी अच्छे से काम करते हैं, उनसे मैं इंस्पायर हो जाता हूँ। तो ये क्यू एन ए था हमारा थ्री मंथ्स पहले का और इसे कभी कभी भी हम कंप्लीट नहीं कर पाए क्योंकि कुछ ना कुछ आ जाता था। एडिटिंग ही बाकी थी, रिकॉर्डिंग करके रखा था, फिर एडिटिंग बाकी थी, पर अब वो रिकॉर्डिंग भी मिल नहीं रही थी तो फिर से हमने रिकॉर्ड कर लिया। अब हमारे लेटेस्ट क्यू एन ए पर आते हैं, जो मैंने कल पोस्ट किया था। सिमरन ठानेकर ने पूछा है कि I would like to listen the whole story behind this huge success, it will be entertaining stuff. ये बहुत ही लॉन्ग स्टोरी है और अगर इसे बताना स्टार्ट करते तो फिर एक दो घंटे निकल जाएंगे, तो हम क्यू एन ए में इस क्वेश्चन को स्किप कर देंगे। पर अगर शायद मैंने कभी व्लॉग्स चैनल स्टार्ट किया, जो मैं चाहता हूँ, तो उसमें आपको मेरी स्टोरी सुनने को मिल जाएगा डेफिनेटली। सैद आलम ने क्वेश्चन किया है कि which microphone do you use. So microphone मेरे पास अब माउनो का है, condenser mic, three thousand three thousand five hundred तक आता है। पर इससे पहले मैं हमेशा बोया का माइक यूज़ करता था। वैसे कुछ भी ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, अलग अलग माइक के प्रो एंड कॉन्स होते हैं, तो कोई भी माइक आप यूज़ कर सकते हो। मैं वीडियो एडिटिंग के लिए क्या यूज़ करता हूँ ये भी उन्होंने पूछा है, तो मैं फिल्मोरा टेन ये एडिटिंग सॉफ्टवेयर यूज़ करता हूँ। ऋतिक राणा ने पूछा है कि will you come and hang out with me. So <laughs> I don't know where you live, So I don't know if I can बहुत सारे लोगों ने मेरी मंथली यूट्यूब इनकम पूछी है तो जॉब नहीं करना पड़े इतनी इनकम हो जाती है। पर इनकम हमेशा फ्लक्चुएट होती रहती है तो कभी भी इसका भरोसा नहीं होता कब क्या हो जाए। तो इस वजह से बाकी इनकम स्ट्रीम भी होना इंपॉर्टेंट है। पुष्पंडू मेटी ने पूछा है कि आप मूवी एक्सप्लेनेशन क्यों करते हो? मतलब ये आइडिया वगैरह कैसा आया? तो हमेशा से मैं बहुत सारी मूवीज़ देखता आ रहा हूँ। चार साल से था तब से हॉलीवुड की मूवीज़ मैंने देखी है। मेरे फादर हमेशा मूवीज़ लाते रहते थे। तो मुझे हमेशा से मूवी में बहुत इंटरेस्ट था। तो अब वही करना चाहिए जो आपको पसंद है तो मैंने यही करना स्टार्ट कर दिया। फैंटम लॉर्ड ने पूछा है कि are you brother of Bollywood silver screen? वो मेरी इंस्पिरेशन है, पर मैं उनका ब्रदर नहीं हूँ। उन्हीं को देख देख कर हमने एक्सप्लेनेशन स्टार्ट किया था। स्टोरी विद सेमल ने पूछा है कि अगर आपकी वीडियो ब्लॉक हो जाती है तो क्या यूट्यूब आपको उसके पैसे देता है? तो जब तक वो वीडियो ब्लॉक नहीं हुई थी, तब तक जो भी एड्स उस पर लगे थे, जो भी इनकम हुई तो उसके पैसे यूट्यूब दे देता है। पर ज़्यादा वीडियो ब्लॉक नहीं होती जनरली। अहमद ने पूछा है कि how do you find this movie तो इंटरनेट पर मूवीज़ मिल ही जाती है। डार्क सोल गेमिंग ने पूछा है कि क्या आप अकेले काम करते हो या आपकी टीम भी है? तो मेरी टीम में मेरा एडिटर है, बस हम ही दोनों मिलकर काम करते हैं अभी। स्लोली स्लोली लोग बढ़ते जाएँगे। सो I think हमने सब लोगों के क्वेश्चंस को आंसर कर दिया है। चैनल पर बहुत सारे इंपॉर्टेंट चेंजेस आने वाले हैं तो इसे जुड़े रहिएगा। हम मिलेंगे और एक नई मूवी के साथ। तब तक के लिए thank you और आप अपने आप का ख्याल रखिए। Thank you so much.